Welcome to Knowlegestic and wellness. आज हम जानेंगे papaya के फ़ायदे। पपीता एक ऐसा फल है जिसे बीमार होने पर या पेट खराब होने पर याद किया जाता है, लेकिन पपीते के गुण इससे कहीं ज़्यादा है। डाइट में पपीता शामिल करने से हमें ज़बरदस्त फ़ायदे होते हैं। पपीते में बहुत मात्रा में फाइबर पाया जाता है। पपीता डाइजेशन में मदद करता है। कब्ज, भूख न लगना, पेट के संबंधित सभी बीमारियों में पपीता बहुत ही लाभकारी है। पपीते में लाइकोपिन होता है जो कैंसर के खतरे को कम करता है और कैंसर में लड़ने के लिए मदद करता है। यह फल उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद माना जाता है जिनका कैंसर का इलाज चल रहा है। पपीता एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी से भरपूर है जो चमकदार स्किन पाने के लिए मददगार है। लाइकोपिन और विटामिन सी से भरपूर पपीता उम्र बढ़ने के संकेतों को कम करने में मदद करता है। त्वचा के कई रोग, एक्ने, पिंपल्स, झुर्रियाँ, कील मुहासे को ठीक करने में पपीता बहुत ही गुणकारी है। पपीता हार्मोनल इम्बैलेंस को ठीक करता है। पीरियड्स के दौरान पपीता बहुत ही फायदेमंद है। पपीते का रस पीने से अनियमित पीरियड को सामान्य किया जा सकता है। पपीते में कार्डियो प्रोटेक्टिव और एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो हृदय को स्वस्थ रखने के लिए बहुत ही गुणकारी है। हृदय संबंधित सभी बीमारी, हाई ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल में पपीते का सेवन बहुत ही फायदेमंद है। विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट, मिनरल और फाइबर से भरपूर ऐसा ये पपीता हमारे रोग प्रतिकारक शक्ति को बढ़ाने में मदद करता है। नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर और बहुत सारे औषधीय गुणों से भरपूर ऐसा ये पपीता है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें। Thank you, thank you for watching.